नहीं समझ है तो भी मैं मानता हूँ एक मिनट के लिए कि ठीक है आप जानकारी नहीं है लेकिन अगर किसी के धर्म के बारे में बोल रहे हैं तो धर्म के बारे में बोलने से पहले आप हमें मालूम है कि धर्म एक संवेदन शील बिस है ऐसा नहीं है कि जिसके बारे में आप खड़गे हों तो खड़गे जी ने तो बोला ही राहूल गांदी नभी थोड़ दिन पहले कहा था कि मैं हिंदु धर में एक शक्ति होती है मैं शक्ति से लड़ रहा हूं मैं उसको हरा दूँगा अरे ऐसी बात क्यों करते हैं भाई देखिए रंजीत जी निर्मल मंजन सोह मो राम को छोटा करके हाथ पकड़के देश के ग्यानी प्रदान मंत्री ले जा रहे हैं राम छोटे हैं अब थोड़ से आपको बता दूजरा आप सुनेंगे तो बीजेपी मले बोले मोदी राम और योगी हनुमान के अफ्तार हैं यह राम का भगवान श्री राम को आदमी का बता रहें मोदी के महावली अफ्तार का दम बिपक्ष बेदम और सुन लिजिए केंदरे मंतिक गिरजा सिंग ने प्यम को मोदी को भगवान राम का अफ्तार बताया यह राम सुन लिजिए ज़रा और और मैं आपको बताना चाहता हूँ एक मंदिर जो है भगवान राम की जगे मोदी जी का बना दिया गया है यह मैं आपको कैमरे में दिखा रहा हूँ फिर हिमाचल प्रदेश के मंतरी बोले भगवान शिप का अफ्तार है प्यम नरेंदर मोदी यह रे फोटो उनके और सुन लिजिए सरकार में मंतरी उपेंदर तिपारी ने प्यम मोदी को भग भगवान शिप का अफ्तार बताया मैं यह पूछना चाहता हूँ कि भगवान भगवान होते हैं इनके लोग भगवान मैंने अभी आप से का खड़गे जी को आप गलत साबित करने की कोशिश कर रहे हैं ना उन्होंने कोई लगने की बात करी ना वो हिंदू धरम के ले डेटेंट तो मोदी जी ने खड़गे जी ने यह का कि यहाँ लड़ाई वो लोग जो राम को बेचने का काम कर रहे हैं अईसा नहीं का उन्होंने का भई अगर आगर विपक्ष का प्रत्यासी अगर अगर मानता हूँ माई कि अगर राम उसका नाम होता और आपने कहा होता कि हम शीव हैं और राम हैं हम लोग लड़ लेंगे तो मुझे लगता कि चलो एक मिनट के लिए उन्होंने भगवान की बात नहीं कही होगी उन्होंने अपनी बात कही होगी लेकिन जब वहां कोई राम नाम का कोई प्रत्याशी नहीं है तो उसका नाम ले कर जब भी इनके सपने में रहाम आते हैं लेकिन तो किस रूप में आते हैं ज़्रादेखी आपके लिए फंड मिल सकें और उनको एड मिल सकें दीए आप इसे सहमत में इसी नहीं हूँ मैंने कहा कि जिनकी पार्टी के प्रमुक को भारती संस्कृती की भारती मार्टी की भारत के जो भारत की संस्कृती है भारत का जुड़ाव है उसकी जानकारी नहीं है तो उसके लोग ऐसे ही बोलेंगे अब श्रीमती सोनिया गांदी जी साथ क्या उमीद कर सकते हैं कि श्रीमती सोनिया खिराब बोला कि सनातन बोलने दिए आपके पास आएंगे आपके पास तर्ग नहीं होते तो आप तो नहीं कोशिश करते आपके पास एक एक पनी बात पूरी करें अब आपको समझ वहां कि नों कि आवाज बंद दबाईएगा क्योंकि उनको पता है कि जब हम बोलना सुरू करेंगे कांगर्रेस पार्टी की जो भगवान राम के खिलाब और देश के खिलाब जो नफरत है वो सामने अनी शुरू होगी ये बहर झाटे याब पर गश्ते करना है यूग बिलक्र हाँ एक लंबा सिलसला है एक लंबा सिलसला है लंबी फेहरिस्थ है ऐसे बयानों की ऐसे निताओं का की एक लंबी सूची है जो अब उन्होंने सनातन और राम के खिलाफ बयान बाजी की है क्यों की है इसके अलग-अलग लोगों की राय हो सकती है एक आखरी सवाल है जिसका क मानने वाले लोग 65 फीजदी लोग हैं राम से खुनस निकाल रहे हैं ऐसा मानने वाले लोग 8 फीजदी हैं और 26 फीजदी लोग मानते हैं राम और शिव का मतलब ही नहीं समझते इसलिए इस तरह की बाते कर रहे हैं इस तरह की बचकानी बाते कर रहे हैं तो ये